हेलो दोस्तों, आज का वीडियो में बात करेंगे अगर आप photoshop में जितने सारे लेयर होते हैं उनको आप मर्ज कर दिए हैं और आप जितने सारे मतलब मर्ज किया हुआ जो फाइल्स अभी जो आप बनाए हैं एक फाइल उसको पहले ऐसा कैसे बनाए, दोस्तों इस वीडियो पर आपको यही बताएंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार पाए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में घंटे का निशान दबा दीजिएगा। इसलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले ये बता दें कि आपके पास कोई भी वर्जन का photoshop यूज कर रहे हैं, चाहे photoshop 7.0 है या फिर सी एस का कोई नया वर्जन है, मतलब कि कोई भी photoshop आप यूज कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जैसे कि हम लोग कुछ भी काम करते हैं तो उनमें से जितने सारे लेयर्स बनाते हैं, और मान लीजिए जितने सारे आप जो लेयर बना रहे हैं और लेयर को आप मर्ज करके एक एक ठो लेयर बना देते हैं, एक फाइल बन जाता है, और उसे हम चाहते हैं कुछ एडिट करना चाहते हैं या फिर कुछ अलग से कुछ काम करना चाहते हैं तो वो हम लोग नहीं कर पाते हैं। तो वो जो लेयर एक ठो बन गया है तो वो कैसे फिर से मतलब पहले ऐसा हो, तो इस वीडियो पे पूरे बताएंगे, पूरा ध्यान से देखिएगा। कुछ एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाने के लिए इसमें कुछ हम लिखते हैं यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे न्यू पेज क्रिएट किए हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आपको इसमें अपना नाम लिख लेते हैं चैनल का। जैसे मेरा चैनल का नाम है Vikash Ji Techno, मैंने एक अपना नाम लिख लिए। अब यहाँ पे कुछ दूसरा लिखते हैं, जैसे मेरा Vikash Ji Techno, और यहाँ पे लिखेंगे मेरा चैनल का नाम है, मेरा मेरा चैनल का नाम। इसको ज़रा सा साइज कम कर देते हैं, 80 कर देते हैं। मेरा चैनल का नाम है, ये हो गया। और लिख देते हैं नीचे लाइक ज़रूर करें, ठीक है ना, लाइक ज़रूर करें। बस इतने एग्जांपल लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे। तो देखिए हम लोग यहाँ पे तीन ठो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे माउस का कर्सर पे आप ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे देख सकते हैं सारे जितने सारे मैंने यहाँ पे लिखे हैं, यहाँ पे अलग अलग सबका यहाँ पे बन गया है। आप क्या करेंगे इसको जी यहाँ पे देख सकते हैं, एक जो मैंने Vikash Ji Techno ने अपना चैनल का जो नाम लिखे, और यहाँ पे एक कोई फ़ोटो डाल देते हैं। तो सबसे पहले वीडियो पे बने रहिएगा, इसमें एक फ़ोटो भी डाल देते हैं। मान लीजिए आप लोग भी फ़ोटो यूज़ करते होंगे तो एक तो हम इसमें फ़ोटो इंसर्ट कर देते हैं। तो ये देख सकते हैं यूट्यूब का फ़ोटो है, इसको यहाँ पे क्रॉप करते हैं, आ, इसको रिमूव कर दिया बैकग्राउंड, और यहाँ पे इसको ले आते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं ये मैंने यहाँ पे ले आए हैं और इसको हम छोटा कर देते हैं और यहाँ पे इसको रख दिए। अब क्या करेंगे, यहाँ पर जितने सारे जो लेयर्स बने हुए हैं यहाँ पे देख सकते हैं, इसको हम एक जगह यहाँ पे रखेंगे। देखिए यहाँ सब कुछ हो गया, आप फोटो सब कुछ सेट कर दिए। आप यहाँ पे लेयर पे जाके यहाँ पे म, जो मर्ज विजिबल लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए लेयर पे जाके सबसे लास्ट में मर्ज विजिबल इस तरह कर दिए तो देख सकते हैं जितना सारे जो था यहाँ पे देख सकते हैं इधर दाहिने तरफ आप देखेंगे यहाँ पे लेयर वाला जो ऑप्शन आता है देख सकते हैं एक ठो बन गया। आप क्या करना है यहाँ पे आपको विंडोज़ पे चल जाना और यहाँ पे हिस्ट्री एक सौ ऑप्शन लिखा होगा, देखिए यहाँ पे हिस्ट्री। अगर यहाँ पे आपका विंडोज़ में जगह हिस्ट्री वाला जो ऑप्शन है नहीं ऑन किए हैं तो आपको यहाँ पे हिस्ट्री पर इस तरह ओके, ओके कीजिएगा तो यहाँ पे इस तरह हिस्ट्री सब कुछ आ जाएगा। अब क्या करना है यहाँ पे देख सकते हैं दाहिने तरफ आपका आ जाएगा इधर हिस्ट्री। यहाँ पे माउस का कर्सर पे ध्यान देना है। अगर यहाँ फिर से अनटिक कर देंगे हिस्ट्री को तो यहाँ पे देखते हैं रिमूव हो गया और यहाँ पे फिर से विंडोज़ पे जाके अगर हिस्ट्री वाला पे ओके कर देंगे तो यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे देखिए इधर एक डिलीट का छोटा सा आइकन दिखाई देता होगा आपको, देख सकते हैं इधर यहाँ जो लिखा हुआ है यहाँ पे एक्शन टूल प्रीसेट तो हिस्ट्री, यहाँ हिस्ट्री वाला में रखिएगा। और यहाँ पे देखिए सबसे लास्ट में एक डिलीट का छोटा सा आइकन है इधर एकदम साइड तरफ, देखते माउस का कर्सर पर ध्यान देना है। देखिए यहाँ डिलीट वाला जो आइकन है यहाँ एकदम देखिए एक छोटा सा आइकन है, फिर दूसरा है, फिर तीसरा है लास्ट में इधर दाहिने तरफ। तो इस पर जाके राइट क्लिक करेंगे और इसे एस कर देंगे, यहाँ डिलीट मतलब इसको डिलीट करना है। देखिए फिर से करते हैं, यहाँ पे जाके इसको राइट क्लिक कर देंगे और यहाँ पे एस कर देंगे। इस तरह ऑप्शन आता है दूसरा, जैसे इसको एस कर देंगे तो देखिए कर दिया, देख सकते हैं यहाँ पे टोटल जितना लेयर बना हुआ था पहले का देखिए सब कुछ आ गया। आप जो भी कुछ करना चाहते हैं, एडिट करना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आता तो video को दोबारा एक बार फिर से देख लीजिएगा, आप सब कुछ समझ में आ जाएगा।
तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आया video को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आप आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में घंटे का निशान दबा दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, वंदे मातरम।